नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में सूखा राहत के लिए 30 नवंबर तक करें आवेदन। Jharkhand में सूखा से प्रभावित 22 जिलों के 226 प्रखंड के किसान को राहत देने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। किसानों को आवेदन देने के लिए पोर्टल खोल दिया गया है। 30 नवंबर तक किसान पोर्टल के माध्यम से एक रुपये का टोकन मनी देकर आवेदन कर सकते हैं। किसान प्रज्ञा केंद्र के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। राज्य में यूपीए सरकार के तीन साल पूरे होने के मौके पर 29 दिसंबर को किसान के खाते में एक मुश्त राशि भेजी जाएगी। कृषि मंत्री बादल ने शनिवार को सभी उपायुक्त के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर अभियान को गति देने का निर्देश दिया है। बता दें, मंत्री ने बताया है कि पूरे राज्य में 30 लाख से अधिक किसानों को राहत देने का लक्ष्य है। किसानों को पैंतीस सौ रुपये प्रति राशन कार्ड राहत के रूप में सरकार देगी। पोर्टल खुलने के बाद अब तक पैंसठ सौ से अधिक किसानों ने आवेदन कर दिया है। जिन किसानों ने पूर्व में फसल राहत योजना के तहत आवेदन दिया है, उनको भी एक रुपये का टोकन कटाना होगा। किसानों को लैंड पोजीशन सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। दादा सोबरन की शहादत दिवस पर cm Hemant व शिबू सोरेन पहुंचे पैतृक गांव। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने दादा सोबरन सोरेन की शहादत दिवस पर भाग लेने के लिए पैतृक गांव गोला प्रखंड के नेमरा पहुंचे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने पिता पूर्व मुख्यमंत्री व झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन के साथ लुकैया टांड़ स्थित शहादत स्थल पर स्थापित शहीद सोबरन सोरेन की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर तथा अर्पित कर उन्हें नमन किया। इसके बाद मुख्यमंत्री ने दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। बता दें कि cm Hemant सोरेन रविवार की दोपहर करीब दो बजे हेलीकॉप्टर से अपने पैतृक गांव नेमरा पहुंचे। रामगढ़ जिले के गोला प्रखंड अंतर्गत नेमरा गांव में आज उनके दादा स्वर्गीय सोबरन सोरेन के शहादत दिवस पर कार्यक्रम आयोजित किया गया है। cm Hemant ने सिमडेगा के घायल हॉकी खिलाड़ियों का लिया संज्ञान। सिमडेगा जिले के सदर थाना क्षेत्र के गरजा पुराना पानी के निकट सड़क दुर्घटना में घायल हॉकी प्लेयर की स्थिति पर cm Hemant सोरेन ने संज्ञान लिया है। बताते चले कि इस घटना में एक नन्हे हॉकी खिलाड़ी की मौत हो गई है। वहीं घायल हॉकी प्लेयर का इलाज Ranchi के रिम्स में चल रहा है। घटना शनिवार की देर शाम की है। इस बाबत cm Hemant सोरेन ने ट्वीट कर समुचित इलाज कराने को कहा है। cm Hemant सोरेन के मामले को संज्ञान में लेने के बाद उनके निर्देश पर खेल विभाग आज रिम्स पहुंचा। खेल निदेशक सरोजनी लकड़ा रिम्स पहुंचकर घायल खिलाड़ियों का हालचाल पूछा। घायल खिलाड़ियों को अलग अलग वार्ड में भर्ती किया गया है।
Jharkhand के प्राइमरी स्कूलों में जल्द बहाल होगी ई लर्निंग सुविधा। Jharkhand सरकार अपने प्राइमरी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए बेहतरीन सुविधा देने जा रही है। यह सुविधा बच्चों की लर्निंग एबिलिटी को बढ़ाएगी। इसकी तैयारी कर ली गई है। Jharkhand राज्य शिक्षा परियोजना की ओर से ऐसी सुविधा देने वाली एजेंसी के चयन के लिए टेंडर निकाला है। इस टेंडर में उन तमाम बातों की जानकारी दी गई है जो एक क्लासरूम को स्मार्ट क्लासरूम में तब्दील करेगी। वैसे एजेंसियां जो इस तरह की सुविधा सरकारी प्राइमरी स्कूलों में दे सकती है, वे कल तक टेंडर डाल सकती है। शिक्षा परियोजना के मुताबिक राज्य सरकार सरकारी स्कूलों में प्राइमरी स्तर की पढ़ाई करने वाले छोटे बच्चों के लिए ई लर्निंग मटेरियल किट तैयार करना चाहती है। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना की ओर से पहल की गई है। Jharkhand में 18,000 स्कूल नहीं दे रहे बच्चों को उपस्थिति की रिपोर्ट। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने राज्य के सभी स्कूलों से शत प्रतिशत बच्चों को उपस्थिति की रिपोर्ट प्रतिदिन देने का निर्देश दे रखा है। इसके बावजूद स्कूल बच्चों की उपस्थिति की रिपोर्ट विभाग को नहीं दे रहे हैं, जबकि राज्य के सरकारी स्कूलों में नामांकित कुल बच्चों में से औसतन 10 लाख बच्चों रोजाना अनुपस्थित रहते हैं। इधर उपस्थिति की रिपोर्ट देने वाले स्कूलों की संख्या भी हर माह कम हो रही है। बता दें राज्य में कुल पैंतीस हज़ार चार सौ तीस विद्यालय हैं। इन स्कूलों को ई विद्या वाहिनी पोर्टल के माध्यम बच्चों की प्रतिदिन की उपस्थिति की जानकारी स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को देनी होती है। इसमें कक्षावार कुल नामांकित बच्चों और उस दिन बच्चों की संख्या के बारे में बताना होता है। विभाग द्वारा तैयार रिपोर्ट के अनुसार अक्टूबर में पंद्रह हज़ार नौ सौ तिरानवे स्कूलों ने, जबकि नवंबर में अठारह हज़ार दो सौ सैंतीस स्कूलों ने बच्चों की उपस्थिति की जानकारी विभाग को नहीं दी है। देवघर स्कॉर्पियो लूटकांड में दो महिला समेत पाँच गिरफ्तार। देवघर जिले के मार्गोमुंडा थाना क्षेत्र से हुई स्कॉर्पियो लूटकांड में पुलिस को सफलता मिली है। इस मामले में मधुपुर एसडीपीओ विनोद रवानी के नेतृत्व में तोपचांची, राजगंज, तेतुलमारी तथा गोमिया पुलिस ने छापेमारी कर घटना में शामिल दो महिला समेत पाँच पुरुष अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पकड़े गए अपराधियों की निशानदेही पर पुलिस ने लूटी गई स्कॉर्पियो को गोमियो से बरामद कर सभी आरोपियों को देवघर रवाना लेकर हुई है। वहीं घटना को अंजाम देने के लिए अपराधियों ने जिस दूसरे स्कॉर्पियो का इस्तेमाल किया था, उसे भी तोपचांची से बरामद कर लिया गया है। मतांतरित लोगों को जनजाति सूची से बाहर निकालने को लेकर महारैली। सरना धर्म त्याग अन्य धर्म कबूल चुके आदिवासियों को जनजाति सूची से बाहर करने की मांग को लेकर बड़ी संख्या में आदिवासी महिला पुरुष का मोराबादी मैदान में जुटान हुआ है। जनजाति सुरक्षा मंच के आह्वान पर जिले के गांव-गांव से हजारों की संख्या में लोग अपनी आवाज़ बुलंद करने पहुंचे हैं। बता दें, महिलाएं जहां पारंपरिक लाल पाड़ की साड़ी में, वहीं कई पुरुष सफेद धोती और हाथ में तीर धनुष लिए रैली में शामिल होने आए हैं। मोराबादी के डीएस।
पीएमयू मैदान से रैली राजभवन होते हुए कचहरी चौक पहुंचेगी। वहां से डीसी आवास होते हुए वापस कार्यक्रम स्थल पहुंचेगी, जहां वरीय नेताओं का भाषण होगा। खूंटी में पुलिस की आवाज़ सुनकर बुजुर्ग की मौत। Jharkhand के खूंटी जिला के तोरपा थाना क्षेत्र के रोड़ो गांव में प्रतिबंधित मांस का कारोबार करने के फरार आरोपित की गिरफ्तारी के दौरान हार्ट अटैक से एक बुजुर्ग की मौत हो गई। इससे आक्रोशित ग्रामीणों ने शनिवार की रात एक बजे से पुलिस को बंधक बनाए रखा है। मामले की जानकारी मिलने पर एसडीओ अनिकेत सचान, तोरपा एसडीपीओ ओम प्रकाश तिवारी, खूंटी एसडीपीओ अमित कुमार, इंस्पेक्टर और अंचलाधिकारी सचिदानंद वर्मा, बीडीओ दयानंद कारजी सहित कई वरीय अधिकारी रोड़ो गांव पहुंचे और ग्रामीणों को समझाकर शव को सुबह पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। Jharkhand का लाइब्रेरी मैन का पीएम मोदी ने की सराहना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात में रविवार को Jharkhand के लाइब्रेरी मैन संजय कच्छप की सराहना की है। मन की बात में प्रधानमंत्री ने संजय की लाइब्रेरी के बारे में जिक्र किया। पीएम के मन की बात को Ranchi के 700 बूथों में भाजपा के नेता व कार्यकर्ताओं ने सुना। बता दें, Jharkhand के चाईबासा का रहने वाले बयालीस वर्षीय संजय कच्छप ने 2002 में स्नातक की पढ़ाई के वक्त आईएएस अधिकारी बनने का सपना देखा। इसके लिए उन्होंने अपने स्तर से हर संभव कोशिश की, लेकिन गरीबी के कारण महंगी पुस्तकें खरीद पाने में वे असमर्थ थे। वहीं अच्छी पुस्तकें नहीं मिल पाने के कारण उनका यह सपना अधूरा रह गया। हालांकि बाद में उन्हें रेलवे और कृषि विभाग में नौकरी मिल गई है। अयोध्या से पंद्रह हजार किलोमीटर की यात्रा पर निकली रथ यात्रा आज Ranchi में। 500 वर्षों के कठिन संघर्ष के बाद अयोध्या में भव्य श्री राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। लंका विजय के बाद अयोध्या पहुंचने पर भगवान राम ने अश्वमेध यज्ञ किया था। उसी तरह मंदिर बनने की खुशी में श्री राम राज्य दिग्विजय यात्रा निकाली गई है। 5 अक्टूबर 2022 विजयादशमी के दिन अयोध्या से चलकर यह यात्रा रविवार को Ranchi पहुंचेगी। सोमवार को Ranchi से हजारीबाग होते हुए बिहार में प्रवेश करेगी। बता दें, 60 दिनों में देश के 27 राज्यों से होते हुए यह रथ 15,000 किलोमीटर की यात्रा तय करेगी। गीता जयंती के दिन अयोध्या पहुंचेगी। टाटा स्टील की 110 मीटर ऊंची चिमनी 11 सेकेंड में हुई ध्वस्त। टाटा स्टील की 27 साल पुरानी चिमनी को अत्याधुनिक तकनीकी की मदद से मात्र 11 सेकेंड में रविवार सुबह ध्वस्त कर दिया गया। यह कार्य सुबह 11 बजे संपन्न हुआ। टाटा स्टील की ओर से रविवार को यूनाइटेड क्लब में आहूत प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह जानकारी दी गई। अधिकारियों ने बताया है कि चिमनी को जीरो डिग्री अर्थात पूरी तरह लंबवत गिराया गया, जिससे किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं हुई। अधिकारियों ने दावा किया है कि जीरो डिग्री पर चिमनी गिराने का यह विश्व रिकॉर्ड भी हुआ है।
गढ़वा में आठ लोगों ने मिलकर की गौ हत्या, चार गिरफ्तार। Jharkhand के गढ़वा जिला के खरौंधी थाना क्षेत्र के चांदनी गांव में मुस्लिम समुदाय के लोगों द्वारा शनिवार की रात लगभग 10 बजे एक बछड़े को काटने का मामला प्रकाश में आया है। स्थानीय ग्रामीणों ने इसकी सूचना थाना प्रभारी अभय कुमार को दी। सूचना पर थाना प्रभारी दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर काटे गए बछड़े के अवशेष को बरामद कर लिया है। पुलिस के आने की सूचना पाकर बच्चे को काट रहे लोग भागने लगे, लेकिन घटना को अंजाम देने वाले मनोवर अंसारी, अजमेर अंसारी, नसरूम अंसारी तथा अजमेर अंसारी के दामाद को पुलिस ने पकड़कर थाने ले आई है। ग्रामीणों के अनुसार इस घटना में आठ लोग शामिल थे। चार लोगों को पुलिस पकड़कर थाने ले आई है। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की टर्म एक परीक्षा में करेगा बदलाव। जैक बोर्ड की ओर से आयोजित मैट्रिक इंटर की होने वाली टर्म एक की परीक्षा का प्रश्न पैटर्न बदलने की तैयारी है। अब पैटर्न 40-40 अंकों की परीक्षा ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में होगी। बता दें 20 अंकों का स्कूल कॉलेज में आंतरिक मूल्यांकन होगा। मैट्रिक इंटर की परीक्षा को लेकर धनबाद जिले में तैयारी शुरू हो गई है। परीक्षा केंद्रों की सूची भी जैक को भेज दी गई है। धनबाद जिले के करीब अंठावन हजार छात्र छात्राएं मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में शामिल होंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.